तो स्वागत है आप सभी का ग्याफन एकेडमी के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास 12 के उर्दू का तीन चेप्टर कम्प्लीट करने वाले हैं जी हाँ एक बार फिर से ध्यान से सुन लिजे तीन चेप्टर कम्प्लीट होने वाला ह जो कि एक दास्तान है दास्तान तो आप लोग को पता ही होगा किसे कहते हैं बहुत ही लंबी कहानी को कहा जाता है दास्तान जिसको हम लोग एक ही बैठक में नहीं पर सकते हों ठीक है अगर आप लोग दास्तान पढ़ने जाएंगे ना तो सुबह से शाम हो जाएगी शाम स तरीके से अगले 30 चेप्टर को और फिर 30 चप्र टीनों चप्र jync वन बाई्वन करके याँक सिलसलिवार तरीके से हम लोग तु स्थ गरेंगे तो चलिए आज किस वänge § करते हैं और स्थ करने से पहले में आप लोग को कहुंगी कि विडियो तो काफी हुरड है तो स्टाटिंग में आप लोग वीडियो को लाइक कर देगे और जितना ज़्यादा हो सकिते हैं अप लोगे रिष्टेदार हैं जोटे बड़े बाई भान है जितने भी आप लोगे दोस्थ हैं चारो तरफ शेर कर दीजिए ताकि मिदा इस वीडियो का लाब उठा सके चानल पुरा दास्तान नहीं पढ़ना है आप लोगों को इस दास्तान का छोटा सा एक हिस्सा चोटा सा टुकड़ा पढ़ना है पुरा दास्तान का किताब आप लोगों को नहीं पढ़ना है उसी का एक छोटा सा टुकड़ा दे दिया गया है उसी को अप लोगों को पढ़ना है पूरी कहानी नहीं पढ़नी है तो इस दास्तान के पसाना अजाब के यह जो दास्तान है इसके दास्तान निकार कौन है लिख से टिक कर दीजेगा जिस भी option में दिखाई दिया ठीक है ना आगे बढ़ते हैं सबसे पहले मिर्जा रजबली बेक सरूर के बारे में सारा डिटेल समझेंगे कुछ ज्यादा डिटेल्स भी नहीं दिया गया है थोड़ा बहुत डिटेल्स दिया गया है जो कि मैं बोड पर ल रहता है लेकिन बहुत बड़ा बेवकूफ इसके बेवकूफी की कहानी आप लोगो सुननी है लास्ट में तो इंडिंग जो किया गया एकदम मज़दार है आप खुश हो जाएंगे या फिर घम में डूब जाएंगे या आप लोगो पता ही नहीं चलेगा इंडिंग कैसा ह जों मैं ज़र्ण हुआ यानिए इनकी पैदाइश हुई सेतरसब पच्चासी नहीं तो चीएसी दिया रहेगा दोनों एक साथ कभी देगा नहीं तो सतर सब पचासी अगर दे उसको धीरे से ठीक कर दीजेगा अगर सतर सब पचासी ने तो 86 से में इनकी पैदाइश हुई थी कहां पर तो लखनाउ में इनके वालिद या इनकी पिता जी का नाम था मिर्जा असगर अली बेग और इनके जो उस्ताद का नाम याद रखिये गा आ यानि कि मिर्जार रजब बाली बेक इस्ताद ₹ टीचर का नाम ऑगा नवाजश ₹ और यह जो आगा नवाज़िश ₹ जिश्त है यह यानि कि इसके स्टूर्ण के स्टूर्ण च्टूर्ण के याद रखेएगा एक बर से सुनिये आधा नवाज़िश ₹ cœur लेकिन यह आगानवाजिस खुद स्टूडेंट यानि कि मीर सोज के स्टूडेंट शागिर्थ और आगानवाजिस खुद जो है ना यह एक टीचर है मिर्जार रजब अली बेग सुरूर के फिर से एक बार मैं रिपीट करना चाहती हूं ताकि आप लोग के माइंड में फिट उर्दु फार्सी बहुत अच्छे तरीके से जानते थे मतलब उर्दु फार्सी में इनको महारत थासिल थी ठीक है लेकिन उर्दु फार्सी के लिए इन्हें कुछका अर्भी भी आती थी ठीक है तो समझें कि उर्दु फार्सी और अर्भी तीनों लेंग्विस यह जानते चल रहा था हिंदुस्तान पर ठीक है तो वाजिद अली शाह के एहद में ये 50 रुपे महीने पर नौकरी कर रहे थे ठीक है लेकिन जब 1857 की क्रांती हुई यानि कि 1857 की बगावत हुई तो 1857 की बगावत के बाद महराजा बनारस ने 100 रुपे महीने पर मुलाजिम रखा यान महराजा बनारस ने इनको 100 रुपे महीने पर मुलाजिम रखा यानि कि इनको 100 रुपे महीना मिलने लगा ठीक है जुलाई 1869 को ये बनारस गये थे बनारस कुछ दिन रहे थे और फिर बनारस से ये राम नगर वापस लोटा है ठीक है अब देखिए इनका इंतकाल हो गया था 1869 यानिक एठाड सा 79 इस भी में और पंच पट्टी में इनको दफन किया गया ये कोशन पूछा जा चुका है कि मिल्जा रजबली बेक सुरूर के उस्ताथ का नाम क्या है आगा नवाजिश और हो सकता है कि इस बार आप लोगे पूछ दे कि आगा नव मिल्जा रजबली बेक सुरूर के तस्नीफ का नाम यहां पर कुछ दे दिया गया तस्नीफ यानिकी क्रियेशन इनका खुद का लिखा हुआ है फसाना अजाइब ये किताब लिखा गया था कान पूर में पूर यहां पर रे छोड़ दी हूं में रा ठीक है तो पसाना अजा मिल्जा रजबली बेक सुरूर की किताब या रखन है बस इतना ही डिटेल्स दिया गया लगाए आप लोग के वुक में ठीक है तो अब लोगो यह पूरी दास्तान जो आप के बुक में दिगई है जो कहानी बताई गई है उसको एकदम सिलसलेवार तरीके से शॉट कॉर्ट में ही बताऊंगी ज्यादा समय नहीं लोगी ताकि कम समय में पूरी कहानी आप लोग समझ सके और पूरा चैप्र कंप्लीट कर सके अगर आप लोग यहां तेके स्क्रीन शॉट लेना चाहते हैं तो कोई भी कुछ भी मांगने के लिए आता ना तो खाली हां लान नहीं देत थे यह बद्रिशा façon कोई बि'll कि इंसान कुछ भी मांगने लिए यह थो साइल को कुछ न कुछ दे कर ही भीजते थे तो उसी तरीके से इनकी इसी इमानदारी और इसी नेकदिली का फाइदा जो है एक साइल ने उठाया ठीक है हलांकि यमन के बादशा को इनकी जो अवाम थी इनकी जनता वो खुदा दोस्त के नाम से बुकारती थी और इनको फर्खंदबख्त पर्खंदबख्त कहा जाता था यह इंपॉर्टेंट है कोशन पूछा जा सकता है अब्जेक्टिम में तो यमन के बादशा जो बहुत ज़्यदा नेकदिल साफव और इमानदार थे इनकी मानदारी और इनकी नेकदिली के वज़े से इनकी जो अवाम थी इनकी जनता वो उन्हें फर्खंदबख्त बुलाती थी और एक और नाम से पुकारती थी खुदा दोस्त के नाम से खुदा दोस्त इनको कहा जाता था क्योंकि बहुत ही ज़्यदा नेकदिल थे यह अब देखिए इनकी नेकदिली को ही देखकर और इनकी मानदारी को देख कर जो है ना एक सायल आया और इन्हें बेवकुष बनाया एक सायल आया इनके महल में और बादशाह से बोला कि हमने सुना है कि आप खुदा दोस्त हैं आपको फरकंदबख्त कहा जाता है लेकिन मैं नहीं मानता क्योंकि मैं आपके महल में कुछ मांगने के लिए आया हूं तो जो साइल था वह बादसा से कहा है कि मैं चाहता हूँ कि आप हमें तीन दिनों के लिए यमन का बादशा बना दे आप अपना तक्त वाताज में तिन दिनों के लिए सउप लिए अब ये बात चुनका यहाँ पर थोड़ा सा भी नहीई सोचें यहीं पर यестно सबसे बड़ी बेवकुफी का काम किये सबसे बड़ी गलती यहीं पर किये यह साहिल को तीन दिनों के लिए बादशाह बना दिये अपना तख्त ताज तीन दिनों के लिए साहिल को दे दिये अब क्या हुआ साहिल जो है वह बादशाह बन गया कहां एक गरीब फकीर इंसान मा साधा बनः वा था बादशा बना वए था उसके पास गये और बोले बादशा विए देखो तम्हरा 3 दिन पूरा हुआ अब मेरा तक्त ताज वापस करो अब मैं एमन के मुलकिता बादशाह हूँ तो वो जो सायल था वो यमन के बादशाह से कहा कि ये तो मैं आपका इम्तहान ले रहा था कि आप मुझे तीन दिनों के लिए बादशाह बना रहे हैं कि नहीं आप इम्तहान में पास हुए मैं आपको फरकंद बख्त मानता हूँ लेकिन अब मैं चाहता कि यमन का बादशाह बन जाओं आप हमें हमेशा के लिए यमन का बादशाह बना दीजिए तो मैं मानूंगा तो यहां पर इससे भी बड़ी गलती कि यमन के बादशाह की हमेशा के लिए उससाहिल को यमन का बादशाह बना दिये सबसे बड़ा बेवकूफी का काम किये थे य यहां पर क्या किये यमन के बादशा उस साहिल को हमेशा के लिए बादशा बना दिये हमेशा के लिए अपना तक्त और ताज दे दिये ठीक है अब तो साहिल जो है ऐश्वाराम की जिन्दगी बसर करने लगा गरीब था और डारेक्ट राजा बन गया बादशा बन गया महल मे से निकल कर अपने बीवी बच्चों के साथ दूसरे शहर में चले रूके हुए थे उनीकी बीवी थी और हुआं के दओ भाया वह Right अगर बादशाह से कहा कि देखिए हमारी बीवी की डिलेवरी होने वाली है उसे दर्द जह हो रहा है यानि कि डिलेवरी का दर्द हो रहा है आप प्लीज आप अपनी बीवी को हमारे साथ जाने दीजिए ठीक है कोई भी दाई नहीं मिल रही है कोई भी हकीम नहीं मिल रहा है मैं क्या करूँ आप अपनी बीवी को हमारे साथ जाने दीजिए तो यहाँ पर तीसी सबसे बड़ी गलती किये थे बादशा जो है ना बिना सोचे समझे अपनी बीवी को सौधागर के साथ भेज दिये वो सोचे की बिचारी उसकी बीवी का दर्द जे हो रहा है यानि की डिल लागा कि लट कर वापस नहीं आया इनकि बीवी किन हो गई खिसे आलिया हमेशा के लिए ले कर भाग गया ठीक है अब यहाँ पर बादशाह इंतलार रहे थे इंतला नाकि लेकर आएगा लेकर आएगा लेकिन वो सौधागर लेकर कहा आने वाला है वो तो लेकर भाग गया उनकी बीवी को ठीक है इंतिजार कर रहे थे कर रहे थे कर रहे थे शाम हो गई अब यह सोचे कि अब ढूंडा जाए अपनी बीवी को सौधागर तो धोखा दे दिया चलो ढ बड़े बेटे को नदी के किनारे खड़ा कर दिए और उनका छोटा भेटा था उनको कंधे पर ले уч 지역 अन泥 तैर कर पार करने लगे तैरते ते हुए जब बीच नदी में पहुंचे तो जो किनारे पर अपने बड़े बेटे को कि नदी के किनारे जो बड़े बेटे को खड़ा किए थे उसको भेडया उठा कर ले कर चली गई यानि कि जब भेडया उठा कर लेकर जा रहे थी तो बेटा चिल्लाया कि बाबा बचाईए तब तक जैसे यहां पर दोनों बेटे हाथ से गए यानि कि जो नदी के किनारे खड़ा उनका बेटा था बड़ा बेटा उसको तो भेडिया उठा कर लेकर चली गई और जैसे ही वह चिल्लाया बचाने के लिए कि बाबा बचाईए वैसे ही बादशा जैसे ही घूमे अपने बड़े बेटे को देखने के लिए वैसे ही छोटा बिटा उनके कंधे पर से गिर गया और नदी उसको बहा कर लेकर चली गई तो सोचिए यहां पर बादशा के पास क्या बचा कुछ नहीं ना उनका सल्तनत रहा ना उनकी बीवी रही और ना उनके बच्चे रहें बड़ा वाला बच्चा को भेडिया उठा ले गया और छोटे वाले बच्चे को नदी बहा कर लेकर चली गई उनके पास बच्चा क्या कुछ भी नहीं यहीं होता है सोच समझकर फैसला नहीं लेने का अंजाम तो यहां पर आप लोगो सीख इस कहानी से यहीं मिलती है कि कोई भी फैसला लो तो आद शहत भी रहती उसके पास बीवे भी रहती और उसके पास बच्चे इसके गचिन सोच एक और आगे की कहानी सुनने के लिइए उसके अफैनली यहां पर यह जो कहानी बताई गई थी इस चेप्टर में वो पुरी कहानी में शॉड़ कोषीब ताकि कम समय में पूरा chapter complete हो जाए, I hope आप लोग को कहानी समझ में होगी, कैसा लगा कहानी comment box में लिखकर बताईएगा, बादसा पर गुशा आ रहा है कि बादसा का हालत देखकर उस पर तरस आ रहा है, जरह comment box में लिखकर बताईएगा, ठीक है और उसके बाद से स्क्रेंशोट तो आप लोग लेही लिये हैं वीडियो को अभी तक आप लोगों ने लाइक नहीं किया है तो पड़ाफट लाइक कर दें चैप्टर नंबर 29 तो कंप्लीट हो गया अब चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर 30 यानि की 30 को क्वारंटीन नाम से आप लोग परीचित तो जरूर होंगे क्योंकि कोविड-19 विमारी के वज़े से जो महामारी पहली हुई थी उससे आप लोगो तो जरूर पता चल गया होगा कि कि किसे कहते हैं बहुत लोग यह समझ लेते हैं कि महामारी जिस बिमारी से फैलती है वह किसी इनसान को हो जाता है तो उसको अलग जगह पर रखा जाता है तो अलग जगह पर रहने को क्वारंटीन कहते हैं जबकि ऐसा नहीं है अलग मतलब अलग जगह पर रहने को क्वारंटीन नहीं कहते हैं बलकि उस जगह को क्वारंटीन कहते हैं जहां पर उस बिमारी से पी आप इस कहानी को पढ़ेंगे तो 7.7 पेज का है यह कहानि सुचिए आप लोगोсь क्यों को शॉर्ट लगता है कहानी नहीं स्टोडी तो भले मुक्तंसर अफ़ाना लिख दिया है लेकिन 7 पेज का दे दिया लेकिन आप लोकि डिस्टे नहीं लिजे और इस कहानी का hero कौन है man character कौन है ठीक है उसके साथ क्या-क्या होता है यह हर एक चीज आप लोगों को पता चलेगा यह पूरी कहानी में आप लोगों बताऊंगी लेकिन उससे पहले इस कहानी यानकिस अफसाना की जो अफसाना निगार है लिखने वाले हैं वो है राजेंद सिंग के राजेंदर सिंग बेदी के बारे में जो आप लोग के बुक में कुछ दिटेल्स दिया गया है मैं यहां पर बोड पर लिख ले लिख चुकी हूं इसको अम लोग समझ लेते हैं राजेंदर सिंग बेदी की पैदाइश हुई थी एक सितंबर उन्हें सब पंदरा पर लाहर में एक बार से सुनिए एक सितंबर उन्हेंस पंदरा विख राजेंदर सिंग बेदी की पैदाइश कहां हुई जिस बी ऑप्सन में दिखाई दे लाहर उसको धीन से टिक करते है ठीक है राजंदर सिंग बेदी के वालिद यानि की इनके पिता जी का नाम था हेरा सिंग बेदी और इनकी माका नाम सा देवी उन्हें से teasing एकतिस सब्सक्राइब और उसके बाद से यह पोस्ट ओफिस में कलर का काम करने लगे तभी इनकी वालिदा सीवा देवी का इनकी मां पिता हिरा सिंग वह राजेंदर सिंग बेदी से कहें कि तुम post office में color का काम करो तो राजन सिंग वेधी अपने पिता के कहने पर post office में color की का काम करने लगे नौकरी करने लगे ठीक है और कुठ सालों के बार जेब इनके मा का इंकि कुठ सालों के बाद इनके पिता का भी इंकि Germaal विए इनके वालिद के बाद ये अपनी बीवी का नाम सुमावती से बदल कर सत्वंत को रख दीए ठीक है यह याद रखिएगा अध्वी जिंदगी का आगाज इन्होंने 17 नहीं तो 18 बरस की उमर से इन्होंने अध्वी जिंदगी के आगाज यान की शुरुआत किया इप्तदा में अंग्रेजी अंग्रे में नजबी में लिखा करते थे और उर्दू पंजाबी में अफसाने लिखा करते थेए और पंजाबी में यह कहानी लिखा करते हैं तालिब इलमी के दा कजर सोाइब में किन हैं तो ऑसन में दिया रहेगा मौसीन नहीं रखान पत्री स्थापित उन्हों मैं यह नौकरी को नौकटरी को उन्हें चोर दिया दिलिए का फबलिसिती डिपाटमेंट में यís काम करने लगें पिया युद्वाजिय को बदेश से नौकरी को भी काम किया उसके पाध कूल इंडिया रेडियो स्थापना की खुद से राजेन सिंग बेदी जो है ना उन्हें से शारिस में संगम पॉब्लीशर्स लिमिटेड के स्थापना की थी और उसके बाद से उन्हें 48 में ये जम्मू रेडियो स्टेशन का डारेक्टर बनाए गए ठीक है और फिर इस नौकरी को भी उन्होंने आप यूं कह सकते हैं कि यहां से इस नौकरी को छोड़कर वह उन्हें 49 में वापस आकर बंबई चले गए ठीक है और बंबई हमेशा रहने के लिए चले गए इनको बहुत सरे खिताब मिले थे आवार्ड मिले थे जिसकी पदम श्री का खिताब मिला था इनको साही तैक एडमी आवार्ड मिल था ठीक है और 1979 यानि कि 1980 में फालीज का हमला हुआ इनके शरीर पर और इनका इंतकाल हो गया 11 नौवंबर 1984 को राजेंदर सिंग बेदी का इंतकाल हो गया अब इनके कुछ अपसानवी मजमुआ यानि कि कहानी के किताब का नाम दिया गया है इसको याद रखिएगा जैसे क है दाना वदाम गरहन कोक जली अपने दुख मुझे दे दो हाथ मेरे कलम हुए मुक्ति बोद ये सब क्या है राजेंदर सिंग बेदी के कहानी के किताब यानिकी अफसानवी मजमुए है और ड्रामों का मजमुआ है यानिकी ड्रामा का किताब बे जान चीजे और साथ खेल इसके बाद से इनका एक नाविल्ट है एक चादर मैली इसको कभी नहीं भूलना है यह बहुत बार क्रोशन पूचा गया है कि राजेंदर सिंग बेदी के एक नावील्ट का नाम बताइए और यहां पर तो फाइनरी राजेंदर सिंग बेदी के बारे में जो कुछ भी अगर आप लोग यहां तक स्क्रिन्शॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है ले सकते हैं हरांकि इसका पीडियो वी टेलिग्राम पर अप्लोड कर दिया जाएगा अगर आप लोग अगर आप लोग मोवाइल में टेलिग्राम एप है तो सर्च करके भी जॉइन कर सक हैं ठीक है तो वहां पर इसका पीडियो भी डाल दिया जाएगा अधरवाइस अगर आप लोग यहां तक स्क्रिन्शॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है ले लिए फड़ेवर स्क्रेंशॉट अब चलिए मैं आप लोग को यह क्वारेंटीन जो अफसाना है म कम समय में पूरा चेप्टर कम्प्लीट कर पाएं तो क्वारेंटीन इस अफसाने का जो मेन करेक्टर है मरकजी किरदार आप यह कहते हैं हीरो वह विलियम भागो विलियम भागो यह हीरो रहता है अभी पहले देखिए कहानी कि शुरुवात कैसे होती है जैसा कि कहानी का ट प्लेग नामक विमारी को जैसे जिसको ब्लैक की विमारी भी कहते हैं जो की चुहों से होती है तो प्लेग नामक विमारी को जैसे शहर में महामारी फैली हुई है जिन जिन लोग को प्लेग की विमारी हो गई है उनको शहर से दूर एक जगह बनाया गया है वहीं पढ़ ले मारे को ठीक है कोई भी अपने घर से बाहर नहीं निकल रहा है और आप कह सकते हैं कि जहां पर क्वारंटीन है ना यानि कि पलेग्स вокруг रख जा रहा है जहां पर उलाज हो रहा रहा है वहां सथाइब करने वाले वहां पर सफाई करने के लिए भी नहीं जाते हैं क्यों कि उनको प्रेग की विमारी हो जाएगी सब्सक्राइब हो जाते हैं जो जगह है वहां पर उनका इलाज का काम कर रहा है और वहां पर कोई क्षरांटीन पूरा गंदा घंदा रहता है वहां पर कुड़े कच्ड़े बहुत जादा हो गए रहते पुरी गंदगी फैल गई रहती है ठीक है और उस क्वारेंटीन में जो प्लेग से पिर व्यक्ति हैं वह अपने सामने दूसरे व्यक्ति को दम तोड़ते हुए कोई दम तोर दिया करते थे तो ने सामने धूस्टिक मरते हुए देख फुद मर जाया करते थे एक ऊतरा की विमारी थी एक अब क्वारेंटीन में बहुत ही खतरनाक क्वारेंटीन हो गया था अब लोग जो है ना प्लेग से कम क्वारेंटीन नाम के जगह से ज्यादा डरते थे कि हमको प्लेग की बीमारी हो जाएगी तो मुझको क्वारेंटीन में रख दिया जाएगा ठीक है और प्लेग से ज्यादा से लोग ड़ने लगे थे कोई नहीं जाता था साफसफाई का काम करने के लिए तुरा गंदगी फैल चुका था क्वारेंटीन में और शहर के लोग थर थर कापते थे पहले नारा होता था ना चूहा ना प्लेग अब लास्ट में ना क्वारेंटीन लगा दिया गया था यानि क दो इस तरीके से होता था और उसके बाद से क्या हुआ उसी शहर में एक शक्स रहता था यानिकि इनसान रहता था जिसका नाम था विलियम भागो हलांकि जहां पर क्वारेंटीन था ना जहां पर फिलेंग स्पीडित ब् microscopic को रखा जाता था वहां पर डॉक्टर भी नहीं थे लाज करने छिए यह दोक्टर का नाम याद रखिएगा कोशन पूट सकता है रेवरेंड मुंतलाबे डॉक्टर का नाम है तो वही एक डॉक्टर सहाब थे जो की प्लेग से पिड़त्व्यक्तियों का इलाज करते थे और एक उस शहर में और सक्स था जिसका नाम था विलियम भागो ठीक है तो विलियम भागो जो है ना वो जाकर अकेले उस क्वारेंटीन नाम के जगह पर साफसफाई का काम करता था लोग जो है ना उससे पूछते थे कि तुम्हें डर नहीं लगता है जाकर तुम महां पर साफसफाई का काम करते वह अगर तुमको प्लेग हो गया तो तो विलियम भागो कहता था कि इंसान का पर दूसरे इंसान की मदल मदद ना करें तो वो इंसान कहलाने के लायक ही नहीं हैं इनसान को हमेशा दूसरे इनसान की मदद करते रहने चाहिए। ठिसके ओर और जब मौत का क्या है ऑद cheb हमारे जिन्रकी में लिखी तब नहीं कर दो सकता है कि आज को सुन लिया करते थे कोई अपने आप में बदलाव नहीं लाते थे विचारा अकेले विलियम भागो जाता और क्वारेंटीन की साफ सफाई करता था इसको पता था कि प्लेग नामा की जो बिमारी है यह जड़ से खत्म होगी साफ सफाई के होजासे जितना ही जदा साफ सफा निभा रहे थे लेकिन इसमें जो सबसे ज्यादा में रोल था वो था विलियम भागोगा ठीक है तो वहाँ पर डॉक्टर साहब इलाज कर रहे थे क्वारेंटीन नाम के जगह पर और दिन भर इलाज करते थे और रात को घर आते थे तो राम बालक साबुन से हाथ दोते थे जाले करते थे और उसके बाद से क्या करते थे कि अगदम गरम गरम कॉफी या फिर ब्रांडी पि लिया करते थे ताकि जो है ना कि पेट में अगर की टारू चला भी गया हो वाइरस चला भी गया हो तो फिर वह गर्मी के अजर से मर जाए ठीक है तो यह याद रखेगा करते थे और जब राथ को घर आते थे तो राम बालक साब truck से हाँद दोते थे गरारे किया करते थे गरम-पानी से और गरंगरम-षैंट कोफी करके और उसके बाद एसे तो रज़ंख जो है न गोड़े की तरह दोडने लगी उनका दिमाग में अजीब सी बेचायनी होने लगी घबराहट होने लगा तो एक तरीके से मतलब एक पल के लिए डॉक्टर साहब को ऐसा लगा कि मुझको भी प्लेग की बिमारी हो गई है अजीब सा उनके साथ होने लगा नफस घोड़े की तरह दोड़ने लगा था ठीक है अजीब सा दिमाग में उनका होने लगा था ठीक है चक्कर साने लगा था घबराहट फिल हो रही थी तो एक वक्त के लिए ऐसा लगा कि इनको भी प्लेग नाम की बिमारी हो गई है लेकिन जैसे जैसे ब्रांडी का नसा उत्रा तब इनको समझ में आया वह हमको प्लेग की बिमारी नहीं हुए बल्कि मैं ज्यादा ब्रांडी पी लिया था ठीक है तो इस तरह से चलता गया चलता गया मतलब प्लेग से पीरित व्यक्तियों को डॉक्टर साब इलाज करते थे और विलियम भागो जो है ना साफ सफाई का काम करता था दवाव अगर इसकी मौत है और ते बाद से इसकी मौत हो गई ना उस वक्त के मोमेंट को देखकर डॉक्टर सहाब को भी मतलब ऐसा डॉक्टर सहाब को भी बहुचदा दुख हुआ उनकी आँखों से भी आशू निकल आए कि काश में इलाज कर दिया रहता इसकी बीवी का तो इसकी बीवी रह जाती बज जाती आज मतलब अफसोस हुआ डॉक्टर सहाब को मैंने मना कर दिया उसके बाद से मतलब डॉक्टर सहाब को ऐसा लगा कि विलियम भागो मुझसे गुस्सा हो गया होगा अब वो अकल से साफसफाई का काम करने के लिए नहीं आएगा वो काम करने आएगा ही नहीं डॉक्टर सहाब को वैसे लागा लेकिन अगले दिन डॉक्टर साब क्या देखते हैं कि विलियम भागो उसी तरीके से काम करने के लिए आता है साफ सफाई करता है भले उसकी बीवी का इंतकाल या इनकी मौत ही क्यों न हो गई हो ठीक है इनसान को दूसरे इनसान की मदद करती रहनी चाहिए मौत क्या क्या है जब भी मौत देखी हुई होगी वह हो जाएगी हो सकता है डॉक्टर साब आपको पलेग की बिमारी हो जाए आपकी मौत हो जाए हो सकता है कि हमको पलेग की बिमारी हो जाए हमारी मौत हो जाए मौत का क बाद इसी तरीके से विलियम और विजाद विलियम भागो जहना और भी शिद्दत से और जोस जुनून के साथ सफ़ाई का काम करने लगा और कुछ दिनों के बाद क्या हुआ कि प्लेग नामक विमारी पर काबू पालिया गया यान कि जो प्लेग की विमारी थी वो जड़ से सब्सक्राइब झान करने लगा और उसी के वज़सेदिंग प्लेग नामक विमारी पर काबू पालिया गया तो बहुत बड़ा जश्न हुआ जलसा हुआ ठीक है और उसी में डॉक्टर साहब को बुलाए गया था लेकिन सभी को यही लग रहा था कि डॉक्टर रेवरेंड मंतलाबी के वज़से प्लेग नामक विमारी पर काबू पाया गया है लेकिन डॉक्टर साहब बैतर जानते थे कि विलियम भागो के वज़से ही प्ले करजा दिया गया यानि कि उनका ओधा और बड़ा हो गया और यह सब कुछ जो है ना विलियम भागो एक कोने में खड़ा उकर देख रहा था जब जश्न खत्म हुआ तो विलियम भागो जो है वह जाने लगा तो डॉक्टर साहब आये विलियम भागो के पास और बोलें कि देखो विलियम भागो मैं जानता हूँ कि जो प्लेग नामक बिमारी पर काबू पाया गया है ना सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे वज़ा से लेकिन सब्सक्राइब हमें के लिए बात को कोई नहीं है बस इसने कर्म किया ये चाहता था कि किसी भी तरीके से बिमारी पर काबू पा लिया जाए और कुछ नहीं ये चाहता था मतलब जैसे कुछ लोग होते हैं कि कोई काम करते हैं तो अपना नाम भी करवाते हैं कि हमने ये काम किया है अब हमारी तारीफ करो लोग हमको जाने में उस तरीके से नहीं था कै और फाइनली यहीं पर यह कहानी खत्म हो जाती है अब चलिए हम लोग चैप्टर नबर 31 को समझते हैं लेकिन अभी तक अगर आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फड़ाफट लाइक कर दे चानल पर नए नए आए हुए हैं तो चानल को सब्सक्राइब करके है जो लास्ट चैप्टर है चैप्टर नंबर 31 इसको कमप्लीट करते हैं तो 29 2डवा चैप्टर तो अब यह लास्ट चैप्टर क्यों हुआ था क्यों कि देश में महंगाई भरस्टचार बेरोजगार शिक्षा पढ़नाली चुनाव पढ़नाली सब इधर उदर उलट पर लट हो गया था कोई सिस्टम ठीक से काम नहीं कर रहा था ठीक है महंगाई थी देश में बेरोजगारी थी लोग भूख से मर रहे थ लिए उसी को आप लोगे ट्वच के ऊर्दू के बुक में बस प्रिंट करती है जिस तरह सी भाषड दिए हैं बिल्खुल हूबाहू उसको प्रिंट करदिया गया है और उसी को 5000 नबर्टारटीम बना दिया गया है रियान की कामिल इंक्लाब चैप्टर है यह क्या है खुत्बा है यान की उतदेश है किसका है तो जैप्रकाष नरायन का जैप्रकाश नरायन कामिल इनकलाब का नेत्रित्व कर रहे थे संपून क्रांती का नेत्रित्व कर रहे थे और उस वक्त ये भाषड दिया करते थे अलग अलग जगह उपर जाकर तो उसी भाषड को हूब हूब आप लोगे बुक में प्रिंट कर दिया गया है और चैप्टर नमबर 31 बना दिया गया है टाइटल दे दिया गया है कामिल इनकलाब तो यह चैप्टर क्या है कि खुत्बा है याद रखिएगा तो सबसे पहले तो हम लोग जया प्रकाश नरायन के बारे में जो भी डिटेल्स आप लोगे बुक में दिया गया है उसको सबसे पहले समझेंगे उसके बात से कामिल इनकलाब इस चैप्टर में क्या बताया गया है जैप्रकाश नरायन भाशन जो दिये हैं उसमें क्या बोले हैं लोगों को यह आप लोगों को पता चलेगा मैं आप लोगों को हर एक बात को इनके भाषण को एकदम सिलसेलवार तरीके से बताऊंगी पढ़कर ठीक है तो सब तो पहले समझते हैं जैप्रकाश नरायन जैप्रकाश नरायन के बच्पन का नाम था बाउल लोग इन्हें बच्पन में बाउल कहकर पुकारते थे जब यह थोड़ा सा बड़े हुए तो परणाश नरायन जिनको लोग नायक कहा जाता है इनकी पदाइश 11 अक्टूबर 1922 को सिताब दियारा गाउं में हुई थी 11 अक्टूबर 1922 को कहां पर तो सिताब दियारा गाउं में ठीक है इनके वालिद यानिकी पिता जी का नाम था हर्सु दयाल पठना कॉलेजिट पर पढ़ा और इंटर में एडमीशन करवाएं यानिकी पटना कॉलेज से जाकर यह इंटर मीडियर की पढ़ाई पढ़ने लगे लेकिन उसी वक्त गांदी जी और सर्योग अंदोलन चला रहे थे और उनका कहना था कि अंग्रेजों का कोई भी समान यूज ना किया यहां पर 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 इंटर मीडियर कर रहे थे तो पटना कॉलेज को छोड़ दीए इंटर मीडियर करना चोड़ दीए और तक देर साल तक उनकी जिन्दगी यूहीं भी थी और उसी विशिन की शादी भी कर दी गई थी उन्हें सब इसमें इनकी शादी हो गई थी परभावती से जो की ब्रज की स्वर प्रशाद की बेटी थी सहाब जादी थी याद रखिएगा देखिए एक बार फिर से सुनिये प उसक्त गांदी जी असयोग अंदोलन चला रहे थे तो उनके कहने पर जो है ना प्रकाश नराया पटना कॉलेज को छोड़ दी और उनकी जिन्दगी जो है ना डेर साल तक यूहीं बीती और इसी बीच इनका साधी कर दिये गया था उन्हें सब इसमें किस से तो परभावत नाम की लड़की से जो की प्रभावती जो थी ना वो ब्रज किशोर परसाद की बेटी थी लड़की थी ठीक है तहरी की अजादी के वजह से पटना कॉलेज छोड़कर बिहार विद्या पीट से इंटरमीडियर इन्होंने किया अब तो इनकी जिन्दगी डिएर साल तक जिन्दगी इसी तरीके से जिर्ट साल आप यूंके सकते हैं बरबाद हो गई तो फिर इन्होंने क्या किया कि बिहार विद्या पीट से इंटरमीडियर किया था पटना कॉलेज को यह छोड़ दिये थे तहरी की आज़ादी का जो आंदोलन चल रहा था उसी के वजह से पट सांब לסख्य हैं यह प्रोफेसर फूले्ड सहाए वर्मा के पास यह बनारस चले गए याने कि ich करने के बाद आ हासिल करने के लिए यह अग Canyon के लिए कहां मेरीक चले गया और जijnक अबे झब मैं करके अपतल हैं यह जो भी इंको मंथली मिलता था उससे अपनी पढ़ाई कर रहे थे वहां पर और यहां पर भारत के लोगों ने जैप्रकाशन नारायन को अमेरिका का दलाल तक कह दिया तो यह याद रखेएगा कोशन पूछा जा सकता है कि अमेरिका का दलाल किसे कहा गया आप्सन में दिया रहेगा जैप्रकाश नरायन ठीक है उसके बाद से कैलिफॉर्निया शिकागो और रूस की तालिमी अदारे इन्होंने यूज किया था अपने एजुकिशन में ठीक है और उसके बाद से इन्होंने समाजियात में में किया ओहायू यूणिवर्सिटी से ओहायू इंवर्सिटी से और प्यच्डी करने वाले थे तभी इनकी मा का इंतकाल हो गया तो यह सितंबर 1929 को हिंदुस्तान वापस आगे जब हिंदुस्तान आए 17-sen 29 तो 19Boy गिरफ्तार और दिया जब में तुम्हें तो उन्हें सा तीस के आंदोलन में गिरफ्तार हुए थे उन्हेंका पास्वा कि भारत चौट अंदोलन हूँ था ऊस वक्त इनको गिरफ्तार कर लिया गया और इन चलाख्त है प्रकाश piace्या अध्यृत बन्द कर दिया गया था लेकिन दिवाली के दिन जो है न हजारी बाग जो जेल था वहां से 17 फिट उची दिवार को दो कूद कर जो है ना ये भाग गये थे जेल से बार भाग गये थे ठीके सोचिए कितनी हिम्मत देखिए इनकी हजार sometimes न को वार बности और ंची दिवार को कूद कर यह भाग गये थे जेल से बाहर निकल गये था और यह दिवाली के दिन भागे थे कितने फीट उची दिवार कुद कर भागे थे तो 17 फीट उची दिवार याद रखेएगा यह भी कोशन पूछा जा सकता है आगे बढ़ते हैं 18 सितंबर उन्हें सब्सक्राइब को इन्हें फिर गिरफतार कर लिया गया क्योंकि हजारी सब्सक्राइब कर रहे थे तो चाटर अंदोलन कर रहे थे तो चाटर अंदोलन प्रकाश नरायन नहीं किया था ठीक है उन्हें सब्सक्राइब कर लिए और गिरफतार हुए तो जब तक इन इमर्जेंसी नहीं उठा तब तक यह जिल में रहे थे और यह तो जिल से बाहर निकले तो जिल से बाहर निकले एंट्यों उनेस्सा उनासी को 1979 ठीक उनेसे 77 में तो यह बाहर ही निकले थे उसके बाद से अस्पिटल में ही रहा उनासी में इनका इंतकाल हो गया इनकी तस्निफ यान की क्रियेशन का नाम दिया गया है जैसे की कामिल इनकलाब सर्वोदय और जेल डाइरी यह इनका खुद का लिखा अब जो कुछ समझ में आया होगा अगर समझ में आया है तो और अगर आप लोग यहां तर नो चाहते हैं तो कोई दिककत नहीं स्क्रीन दोट ले सकते हैं और उसके बाद से मैं आप लोग को यह कामिल इंकलाब इनका जो खुद वह पढ़कर आप लोग को बताऊंगी लिए मैं आप लोगों को यह जो चैप्टर है कामिल इंकलाब यानि कि इस पिश दिये हैं भाषर दिये हैं जैप्रकाश नरायन उसको पढ़कर बताती हूं बहुत ही जोशनून भर देने वाला स्पीच होता है इनका जरा सुनिये का ध्यान से बोल रहे हैं जैप्रकाश नरा से बुनियादी तब्दिलिया वाकि होंगी और मुझे यकीन है कि इसके वजह से इस क्रांती के वजह से स्यासी समाजिक और आर्थिक घुप से बदलाव नजर आएंगे आज जो हमारा समाजी धाचा है उससे बिलकुल मुक्तलिफ धाचा उभरेगा जहां पसंदीदा अना हिंदुस्तान की तामीर हमारी कोशिश है एक ऐसे नए हिंदुस्तान बनाने की हमारी कोशिश है जहां का हर बाशिंदा हर रहने वाला इंसान खुश और मुतमईन जिंदगी गुजारेगा खुश और शांती की जिंदगी गुजारेगा अमीरों और गरीबों के दरमयान व भी लोग बराबर होंगे देखें मौाशी अतबार से एक ऐसा धाचा उबरेगा जहां समाज के गरीब और कमजोर तबकों की फलाव बहबूद को अवलियत हासिल होगी हरीजन आदिबासी मुसल्मान जरई मजदूर बेजमीन किसान और इसी तरह के दूसरे पेशवरों की हाल अगे बोला गया है कि समाजी बुराइया मसलिन च्छुआ चूत जाद पात पिरका वारियत को खत्म करना है छूआ जिसको खत्म करना है हम परिवर्तन ला सकते हैं धिक यह एक aise नए हिंदुस्तान की तामीर हमारी कोशिष है जहाँ पर सभी लोग बराबर हो खुश और मुतमईन यानि की खुश और सांती की जिंदगी गुजारे जहां पर कोई भी छुवा छूत छोटे बड़े जातपात को लेकर भेदभावना हो हर आदमी के दिल में इसी जजबे को उभारना है अपने अमल से अपने किरदार से इसकी सदाकत को साबित करना है सिर्फ बाते नहीं बनानी है परिवर्तन भी लाना है ठीक है यह इनकलाब उसी वक्त कमाल को पहुँचे Nedंगे यानिकि ये इनकलाब उसी वक्त कमाल को पहुंचेगा यानिकि ये जो क्रांती है उसी वक्त सफल मानी जाएगी जब हम अपने समाजी धाचे में बुनियादी तब्दिली लाने में कामयाब हो जाएंगे यानि कि जब हम लोग अपने समाजी धाचे में परिवर्तन ला देंगे उस वक्त ये क्रांती ये सफल हो जाएगी समाजी बुराईयों को मसलन जहेज की बिख की नहीं करनी होगी मैंने तुल्बा से कहा कि हिंदू और मुसल्मानों के दर्मियान जो ये लानत है उसे खत्म करना है आप कहेंगे कि लड़कों के बाप तिलक दहेज मांगते हैं जब तक हम अपने लड़कों के लिए तिलक नहीं लेंगे यह तो नहायती शर्म की बात है यहां पर बोल रहे हैं कि और यह जो समाज में बुराईया फैली हुई है सबसे बड़ी आप यूँ कह सकते हैं कि जहेज तिलक जहेज इसको खत्म करना होगा बहुत सारे लोग कहते हैं कि जब तक हम अपने लड़के में जहेज नहीं लेंगे तो लड़की में देंगे कैसे बहुत सारे लोग अभी के समाज में जादतर जहेज तिलक लिया जा रहा है ठीक है और बहुत सारे पैरेंट्स का कहना है कि जब तक हम लेंगे नहीं तो देंगे कैसे जहेद तो यहां पर जैप्रकाश नरायन कह रहे हैं कि मैं उन सभी वालिदें से कहना चाहता हूँ मैं उन सभी माता पिता से कहना चाहता हूँ कि आपके आुलाद जानवर नहीं है घोडे बैल नहीं है कि उनका सौधा किया जाए वो आपके बच्चे हैं हमारा मौशा और खासकर कदिमी मौशा मौशा मुश्व रहा है सिता ने राम चंदर जी को अपना खाविंद चुना पहले सौंबर हुआ करते थे जहां लड़किया अपने शोहर मुंतखब करती थी आज लड़कों के वालिदेन लड़कों के वालिदेन को राजी करते हैं और वो कहते हैं आप पहले लड़कों को राजी करें तब मैं कुछ कर सकूंगा लड़कों से बात करो तो अच्छी लड़की भी उन्हें चाहिए और बाहर जाने के एक राजात के लावा अमबेस्टर गाड़ी भी कोई इन बदबख्तों को बतलाए कि तुम्हें लड़की से शादी करनी है या गाड़ी से तुम अपनी बीविया चुन रहे हो या साइकल बहुत ही जबर्दस्त अंदाज में यहां पर धोएं हैं तिलक जहेज को लेकर यानि कि यहां पर तिलक जहेज पर वार क लड़कों के वालदें को राजी करते हैं और फिर कहा जाता है कि आप लड़के को राजी करें ठीक है और लड़कों से पूछो तो अच्छी लड़की भी चाहिए और बहर जाने की एकरजात यान की जहेज भी चाहिए, अमभजडर गाड़ी भी चाहिए, सोना का चैन भी चाहिए, ठीके, मतलब कि तुम्हें लड़की से शाधी करनी है या गाड़ी से, घौ Travya से थरे अगणé ओने ऑज लड़की करनी है तो लड़की अच्छी चुनो ना, ठीके, और इतना ही दम है, तो ख लिया जा रहा है अभी भी कहां खत्म हुआ है ठीक है हम मौश्रती लिहाद से इतना पस्त हो गए हैं कि सोच नहीं सकते हैं लग्या मौश्रती लिहाद से इतना नीचे गिर गए हैं कि सोच नहीं सकते हैं हम बाहर जाने के लिए अपना ओधा बढ़ा करने के लिए समाज में फोपर उठने के लिए जह DM लेते लड़की वालों के त्रस जहीज लेते हैं सोचिए कित army शर्म की बात है मैं नौजवानों। पूछना चाहता हूं ⎲ कि क्या अपनी शादी के वक्त तुम जहह तिलक चाहोगे तो नौजवानों के अंदर इतनी हिम्मत होनी चाहिए कि वह कहें कि नहीं तिलक जहेज की लानत को खत्म करना होगा मैं नौजवानों से कहूंगा कि तुम अपनी जात से बाहर शादी करो हमने जात और गोतर जैसी लानत को सर पर चढ़ा कर रखा है उच नीच के तफरके को लाजमी तोर पर खत्म किया जाना चाहिए कामिल इनकलाब का नजरिया उस वक्त तक पुरा नहीं किया जा सकता जब तक समाज में इस तरह के तफरके मौजूद हो यानकि कामिल जिन्दगी के अंदर बुनियाद तब्दीली लाली है या इनकी जिन्दगी के अंदर परिवर्तन लाना है एक बहुत बड़ा परिवर्तन ठीक है हर पहलू से मौश्रे की सफाई हो वरना अच्छाई पर बुराई हावी ही रहेगी और जो अच्छे मुस्तक्बिल का हम देख रहे हैं वह कभी पूरा नहीं हो सकता लहाजा जरूरत है कि पूरे मौश्रे की इसलाह के लिए हम कदम उठाएं और टुकड़ों में इसे बाटे नहीं हमारी मन्जिल बहुत एहम हैं लेकिन बहुत दूर हमारा मक्सद साले जमूरियत है अवाम की हुकूमत बनानी है यहां पर लोकतंत्रात्मक्षासन चलता है और तंग दिली और तफरकात के दिवार को मसम्मार कर देना एक नए हिंदुस्तान की तामीर करनी है मैं लगातार गांधी के रास्ते पर जोर दे रहा हूं आप इसे मेरा खुत्बा कह सकते हैं यहां पर जो है ना जैप्रकाश सब्सक्राइन का कहला है कि मैं लगातार गांधी के रास्ते पर चलने के लिए दोर दे रहा हूं क्यों क्यों क्योंकि गांधी जी तरीके को अपनाया ले पर प्रदिर्शन करना है ठीके गांधी करेंगे अगर आप एक हिंसा करेंगे तो मद्द्द मुकाबिल सौ करनें की सवलाहियत रखते हैं लेहाजा जिहन से तश्यदि की बात तो बिल्कुल निकाली दे यानिकि हिंसा करने की बात तो अपने अंदर से निकाली दे और इंसात्मक्त तरीके से हमें अपनी मांग को पूरी करवानी हैं हिंसात्मक्ष तरीक stays gelir है और फॉंति जोर फर काइिम है तो अ increasing संथनी उसलेब्स क्रणाय नहीं की जा सकती है अमनुन का खुशाल रखे बगाट यह नामम्किन है यानि किण अगर आप अगर हम लोग अपनी बात मनवाना चाहते हैं तो फिर यह तशद्धु दियानी की हिंसा कराह नहीं अपनाना पड़ेगा डंडो के जोर पर यह नहीं किया जा सकते यह मुम्किन ही नहीं है हमें अहिंसात्मक रहा अपनाना पड़ेगा शांती पुन परदर्शन कर सिक्के के पहलु एक दूसरे के बगाएर इनका वजुद मुमकिन नहीं है यानि कि शांती और छम्फ這樣 जोन नइक बाइब का किना है कि मैं लोगतंतर पर विश्वास करता हूं मुझे लोकतंतर यकीन है इसे मुझे हिंसा पर यकीन नहीं ठीके फूर अमन इंकलाब में धाशाकी तब्दिली हैं ख़दाना खास्ता हें तो उसे काफी अर्षा लगेगा लेकिन पूरा मन इंकलाब फौरन लाया जा सकता है और वह तो आ चुका है यानि कि अगर हम अपनी हिंसात्मक तरीके को ना अपना कर और हिंसात्मक तरीका अपनाए शांती पूर्ण परतर्शन करें तो हम अपनी बात मनवा सकते हैं ठीक है यहां पर देखे लिखा गया है जब समाज में लोग को तकलिफ मिलता है दुख दर्द मिलता है परेशानिया होती है तो लोग धीरे-धीरे इकठा होने लगते हैं यान की क्वांटिटी बनते चली जाती है और जब धीरे-धीरे लोग इकठा होने लगते हैं तो इकठा होकर वो परदर्शन करते हैं मांग करते हैं और वही quantity quality में बदल जाती हैं ठीक है तो यह काल माक्स का कहना है मसायल हालात में नुमाया तबदिली के बास हो जाते हैं बद उन्वानी के सिलसले में आज वही सूरते हाल है मतलब अभी भी हमारे साथ वही हो रहा है हमें हमारे समाज में हमें बहुत ज़्यदा तकलीफ मिली है ठीक है बहुत ज़्यदा परेशानिया देखने को मिल रही है बहुत दुख है दर्द है सही तरीके से सिस्टम काम नहीं कर पा रहा है इस वह जैसे हमें भी एक साथ मिलकर जो है ना quantity को quality में बदलना होगी एक साथ मिलकर हमें यह परदर्शन करना होगा एक साथ मिलकर करना होगी ठीक है उसने हालात में नुमाया तब्दिली ला दी है और इनकलाबी तब दिलियों के लिए जमीन तयार हो चुकी है तब दिली आने वाली है वरना यह समाजी धांचा ही तूट जाएगा के धारे को पहचान लेता है जो इनकलाबी रहनुमा होते हैं यानि कि जो इनकलाब करते हैं वो वक्त के धारे को पहचान लेते हैं कि कब क्या करना है हमारी कोशिश होनी चाहिए कि अपनी पूरी ताकट से अद्मित तशद्द की रहा अपना कर मसाइल के हल की तलाश करें ठीक है यानि कि हमारी तरफ से पूरी कोशिश होनी चाहिए कि पूरी ताकट के साथ हम इंसातमक अपना कर और इसका हल निकालें हम आज एक तारीखी मोर पर खड़े हैं आगे लिख रहे हैं आगे ब अखलाब की ज़रत है लेकिन कौन आएगा आगे कौन मुलक के लिए कुर्बानी देने को तैयार है इस मुल्क की रूप को नौजवानों ने बहुत तक्वीत पहुचाई है नौजवान ही यहां की रूहानियत के इलम बरदार है अद्वियत फलसफ़ा के बानी शंकर अचा भी अफ्रीका में नसली मित्याज के खिलाफ जिहाद चेड़ा उस वक्त वह नौजवान थे दकिन अफ्रीका के हिंदुस्ताइयों के दर्मियान जिंदगी की रूह उन्हों नहीं फूगी दोस्तों रूहानियत नौजवानों की कौत परवाज चाहती है लड़कर आते हु कौन कुरबानी देने को तैयार है याद करो अद्वियत फलसफा के बानी शंक्राचारे जो थे ना उन्हों ने अपनी उठती जवानी के दिनों में ही रूहानियत का परचार परसार किया था सौमी विवेका नंद को आप लोग जानते ही होंगे सौमी विवेका नंद ने व भषब भाव हूँआ करता उसक्त इन्होंने जिहाद च्यक्रादा धा्थ उस्वक्ट वह नौजवास थे यहांस तक कि दक्षिन अफ्रीका के हिंदंब्यानल जिंदगी के निए इस वह को आगे आना होगा लडखाजते हुए बुढ़ांअत यहां पर बुढे सब्सक्राइब नहीं है इस वक्त ज़रूत है नौजवानों की तो जितने भी छात्र छात्र हैं जितने भी नौजवान है इस देश के आए और आगे बढ़े अपने देश के लिए इकठाओ और इस संपुर्ण क्रांती में भाग ले और नए हिंदुस्तान की तामीर में जोह इतना जजबा होना चाहिए कि अपने देश के लिए इस कुर्बान होने के यंदे तैयार हो जाओ ठीक है और पर दो हस्ते हसे कुर्बान हो जाओ ठीक है तो इस तरह से जोश जुनून भर देने वाला इनका स्पीच हुआ करता था बोल रहे हैं कि देश के लिए कौन आगे आएगा तो नौजवान इस देश के नौजवान ही है जो की आगे आ सकते इस वक्त नौजवानों की ज़ुरत है और नौजवानों के अंदर ही वो जर्जबा वो जोश व आया होगा कमेंट बॉक्स में बढ़ लिकर बता दीजिएगा कि आज का क्लास कैसा रहा जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई हूं समझ में है तो लाइक तो बनता है अभी तक आप लोगों ने लाइक नहीं किया तो बड़ापट लाइक करते और जितना जदा हो सके अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ तब तक के लिए जाहिंद और खुदा हाफिज